Assalamu alaikum students, I hope you people are doing good. Welcome to your physics lecture of class 10th. Students, today we are going to discuss unit number 13, that is electrostatics. Before going to discuss it in detail, let us some discuss phenomena of electrostatics. Students, usually एक कॉमन सा एक्सपेरिमेंट आप करते हैं कि एक प्लास्टिक कॉम्ब है, आप उसको रब करते हो अपने हेयर्स के साथ तो कॉम्ब जो है वो चार्ज हो जाती है। लाइक सेम इसी तरह आप अगर रूलर को भी रब करते हो तो उस पर भी चार्ज जो है वो प्रोड्यूस्ड हो जाते हैं। तो अब जो चार्ज उस कॉम या उस रूलर पे प्रोड्यूस होते हैं, जब उसको एक some sort of small pieces of papers के पास लेके आते हैं तो वो पेपर्स उसके साथ क्या हो जाते हैं, अट्रैक्ट हो जाते हैं। Electrostatic is also known as static electricity. Static mean stationary. वो चार्जेस जो रेस्ट पोजीशन पे हों उनको स्टेशनरी चार्जेस या स्टेटिक इलेक्ट्रिसिटी कहा जाता है। स्टेटिक इलेक्ट्रिसिटी और करंट इलेक्ट्रिसिटी में बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। स्टेटिक इलेक्ट्रिसिटी में चार्जेस रेस्ट पे होते हैं, जबकि जो करंट इलेक्ट्रिसिटी है वो उसमें होता क्या है कि नॉर्मली इलेक्ट्रिकल सर्किट होता है, उसके साथ बैटरी को कनेक्ट करते हैं और करंट फ्लो करता है उस सर्किट में से। जबकि स्टेटिक इलेक्ट्रिसिटी में जब दो बॉडीज़ को आपस में रब नहीं करेंगे तब तक उसमें स्टेटिक चार्जेस प्रोड्यूस नहीं होंगे। स्टेटिक इलेक्ट्रिसिटी पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज की वजह से प्रोड्यूस्ड होती हैं। Let us prove how static electricity can be produced. Now students, let us consider an activity for the production of charges. सबसे पहले क्या होगा कि एक प्लास्टिक रोड को लेंगे, उसको रब करेंगे फर के साथ और उसको हैंग कर देंगे सिल्क थ्रेड के साथ। सिमिलरली स्टूडेंट्स, एक और प्लास्टिक रोड ले लेंगे और उसको भी हम फर से रब कर देंगे और जो फर्स्ट वाली रोड थी प्लास्टिक रोड, उसके साथ इस सेकंड वाली रोड को लेके आएंगे। तो हम इस एक्सपेरिमेंट में क्या देखेंगे, दोनों rods, rod number one and rod number two, दोनों रोड्स आपस में एक दूसरे को रिपेल करेंगी, मींस के एक दूसरे से दूर जाएंगी। अब ये रोड्स रिपेल क्यों हुए? बेसिकली स्टूडेंट्स, जब आपने फर्स्ट प्लास्टिक रोड को फर के साथ रब किया था तो लेट सपोज उस पर जो है वो नेगेटिव चार्ज आ गए, और सेम इसी तरह जो सेकंड रोड है प्लास्टिक की, उसको भी फर के साथ आपने जब रब किया तो उस पर भी सेम चार्जेस आ गए। और जब सेम चार्जेस को एक दूसरे को जब करीब लेके आते हैं सेम चार्जेस वाली बॉडीज़ को, तो वो आपस में एक दूसरे को रिपेल करते हैं। So first activity, prove that like charges repel into each other. Now students, similarly we do another activity for different charges. Students, सबसे पहले आपने एक ग्लास रोड ले लिया, उसको रब कर दिया सिल्क के साथ और उस पर लेट सपोज पॉजिटिव चार्ज आ गए।
इसी तरह आपने एक प्लास्टिक रोड ले लिया, उसको आपने फर के साथ रब किया और उस पर लेट सपोज नेगेटिव चार्ज आ गए। जब रोड नंबर वन जो ग्लास रोड है और रोड नंबर टू जो प्लास्टिक रोड है, इन दोनों रोड्स को एक दूसरे के करीब लेके आएंगे तो ये फ़ौरन से एक दूसरे को अट्रैक्ट कर लेंगे, एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट हो जाएंगे। यहाँ से ये चीज़ प्रूव्ड होती है कि जब ऑपोजिट चार्ज होंगे, एक रोड पे पॉजिटिव होंगे और एक रोड पे नेगेटिव चार्ज होंगे, तो वो आपस में एक दूसरे के साथ अट्रैक्ट करेंगे। मींस कि जो अनलाइक चार्जेस होंगे वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, जबकि लाइक चार्जेस होंगे वो एक दूसरे को रिपेल करेंगे। Yes students, our next topic is electrostatic induction. Students, as you know very well, when we rub any two bodies into each other, they develop the charges. Like charges are repel into each other, but unlike charges are attract into each other. तो स्टूडेंट्स, इस टॉपिक में हम एक अलग से एक डिफरेंट मेथड पढ़ेंगे जिससे बॉडी को चार्ज किया जा सकता है विदाउट रबिंग। स्टूडेंट्स, जब हम इलेक्ट्रॉन्स के पास एक पॉजिटिवली चार्ज्ड बॉडी लेके आते हैं तो इलेक्ट्रॉन्स उन पॉजिटिवली चार्ज्ड बॉडी की तरफ अट्रैक्ट होते हैं, जबकि एक नेगेटिवली चार्ज बॉडी इलेक्ट्रॉन्स के पास लेके आते हैं तो इलेक्ट्रॉन्स रिपेल करते हैं, मींस के एक दूसरे से दूर होते हैं। Now students, let us do experiment to explain this phenomena. Students, सबसे पहले एक न्यूट्रल बॉडी लेंगे जिसमें पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज होंगे और इस न्यूट्रल बॉडी के पास एक पॉजिटिवली चार्ज्ड रोड को लेके आएंगे। ये चार्ज्ड रोड जो है वो न्यूट्रल बॉडी के करीब जस्ट लेके जाएंगे, उसके साथ टच नहीं करेंगे। तो होगा क्या कि जो रोड है जो पॉजिटिवली चार्ज्ड है उसकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसकी वजह से न्यूट्रल बॉडी के इलेक्ट्रॉन्स इसकी तरफ अट्रैक्ट होना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि न्यूट्रल बॉडी में मिक्सिंग है चार्जेस की, प्लस चार्जेस भी हैं और नेगेटिव चार्जेस भी हैं। तो जब हम एक पॉजिटिव चार्ज रोड इसके पास लेके आएंगे तो जो नेगेटिव चार्ज हैं वो पॉजिटिव चार्ज रोड की तरफ अट्रैक्ट होना शुरू हो जाएंगे, अपनी जो है वो अरेंजमेंट कर देंगे और जो न्यूट्रल बॉडी का दूसरा जो एंड है उस पे जो है वो पॉजिटिव चार्ज एक साइड पे इकट्ठे हो जाएंगे सब और नेगेटिव चार्ज जो है वो दूसरे एंड पे जाके एक साथ जो है वो काफ़ी सारे इकट्ठे हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि हम जो रॉड लेके आ रहे हैं उसके पास वो हमारे पास है पॉजिटिव चार्ज, तो रोड जो है वो पॉजिटिव चार्ज होगी तो न्यूट्रल बॉडी के जो नेगेटिव चार्जेस होंगे वो उस रोड के एंड की तरफ इकट्ठे हो जाएंगे, वहाँ बहुत सारे नेगेटिव चार्ज हो जाएंगे, क्योंकि जो ऑपोजिट चार्जेस होते हैं वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। सिमिलरली स्टूडेंट्स, अगर हम इसी का रिवर्स करें, अगर हम पॉजिटिव चार्ज रोड के बजाय अगर उसका नेगेटिव चार्ज रोड लेके आएँ इस न्यूट्रल बॉडी के पास, तो होगा क्या कि जो न्यूट्रल बॉडी के जो पॉजिटिव चार्जेस हैं वो सब के सब जो जिस साइड पे रॉड होगी उस साइड पे सबके सब जो है वो कलेक्ट हो जाएंगे, अपनी अरेंजमेंट इस तरह से करेंगे। और जो नेट न्यूट्रल बॉडी का जो अपोजिट एंड है, जो दूसरा एंड है, वहाँ पे जो है सबके सब जो है वो नेगेटिव चार्ज जो है वो इकट्ठे हो जाएंगे। Because unlike charges are attracting to each other. तो अगर नेगेटिव चार्ज है रॉड हमारे पास तो जो न्यूट्रल बॉडी है उसका पॉजिटिव पॉजिटिव चार्जेस जो हैं वो रॉड की साइड पे आ जाएंगे और दूसरे एंड पे जो वो नेगेटिव चार्जेस जो है उनकी जो है वो एक साइड पे कलेक्शन हो जाएगी। So this phenomena is known as electrostatic induction. जब हम किसी भी बॉडी को विदाउट टच किए, उसको टच किए बगैर उसको चार्ज करना चाहें तो वो इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन का प्रोसीजर होता है। Electrostatic induction take place without direct contact with any two bodies. तो जब हम चार्ज रॉड को न्यूट्रल बॉडीज से दूर लेके जाते हैं तो फिर वापस वैसी ही अरेंजमेंट हो जाती है जैसी अरेंजमेंट न्यूट्रल बॉडी की चार्ज रॉड को करीब लाने से पहले थी। मींस की अरेंजमेंट उसकी positive negative positive negative all around the surface उस न्यूट्रल बॉडी के रहती है। तो जैसे ही हम पॉजिटिव चार्ज या नेगेटिव चार्ज रॉड को लेके आएंगे, ये जो अरेंजमेंट है न्यूट्रल बॉडी की वो ऑटोमेटिकली सेट हो जाती है। अगर नेगेटिव रॉड है तो पॉजिटिव एक साइड पे आ जाएंगे और नेगेटिव दूसरे एंड पे चले जाएंगे न्यूट्रल बॉडी के। और अगर चार्ज रॉड पॉजिटिव है तो न्यूट्रल बॉडी की जो नेगेटिव अरेंजमेंट है वो रॉड की तरफ आ जाएगी आ जाएगी और जो पॉजिटिव अरेंजमेंट है चार्जेस की वो on the other end of neutral body adjust हो जाती है। So this is all about electrostatic induction. Now students, our next topic is Coulomb's law. In 1785 there is a famous scientist Coulomb. He discovered there is a some relationship between force exerted on the charges. Students, Coulomb scientist ने ये प्रूव किया कि जो चार्जेस हैं either it can be positive charged और नेगेटिव चार्ज्ड, इन पे फोर्सेस एग्जर्ट करती हैं। कूलम्ब्स लॉ को परफॉर्म करने के लिए हम दो चार्जेस लेंगे, charge Q1 and charge Q2। As you know very well, electric charges की टू डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं। First property is like charge repel into each other and the second property is unlike charges attract into each other. Students, पहले हम फर्स्ट केस पढ़ते हैं जब दोनों charges Q1 and Q2 positive होंगे, मींस के सेम पोलैरिटी होगी। तो अगर ये दोनों चार्जेस सेम पोलैरिटी वाले हैं तो ये दोनों चार्जेस रिपेल होंगे, तो इन दोनों चार्जेस में फोर्स होगी, क्योंकि कूलम्ब्स ने यही बताया कि जो चार्जेस हैं उन पे फोर्स एग्जर्ट करती है। जब रिपल्जन होती है Q1 एक साइड पे मूव करेगा, Q2 दूसरी साइड पे मूव करेगा।
जो फोर्स Q1 पे एग्जर्ट होगी वो F1 होगी और जो फोर्स Q2 पे एग्जर्ट होगी वो Q2 होगी। बेसिकली जो चार्ज Q1 है उस पर जो फोर्स एग्जर्ट होती है वो चार्ज Q2 की वजह से होती है, उसके इफ़ेक्ट की वजह से वो Q charge जो है वो एक डायरेक्शन में मूव करता है। सिमिलरली Q2 जो चार्ज है उस पर जो फोर्स एक्ट हो रही है that is also known as F2, वो फोर्स चार्ज Q1 की वजह से उस पर एग्जर्ट हो रही है, क्योंकि Q1 charge जो है वो पुश कर रहा है Q2 charge को ऑपोजिट साइड पे। और अगर चार्ज जो है वो ऑपोजिट होंगे, मींस एक चार्ज Q1 जो है वो let suppose positive है और Q2 negative है, तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्रिएट होगी। क्योंकि फर्स्ट केस में हमने ये देखा कि अगर दोनों चार्जेस सेम है, लाइक दोनों अगर पॉजिटिव हैं या दोनों नेगेटिव हैं, तो लाइक चार्जेस तो रिपेल करेंगे एक दूसरे को। जबकि सेकंड केस में हमने ये कंसीडर किया कि लेट सपोज अगर एक पॉजिटिव चार्ज है और दूसरा नेगेटिव चार्ज है तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्रिएट होगी। अब जो कूलम्स लॉ में चार्ज Q1 है और चार्ज Q2 है वो एक स्पेसिफिक डिस्टेंस पे रखा गया है जिसको स्मॉल are से डिनोट किया गया है। तो स्टूडेंट्स, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के केस में मींस जब ऑपोजिट चार्जेस होंगे, एक चार्ज पॉजिटिव होगा एक चार्ज नेगेटिव होगा, तो इसके दरमियान जो स्पेसिफिक डिस्टेंस रखा गया है आर, वो रिड्यूस्ड हो जाएगा, वो डिस्टेंस कम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इसमें बढ़ जाएगी, चार्जेस एक दूसरे के क्लोज हो जाएंगे। तो यहाँ से ये चीज़ प्रूव्ड होती है कि अगर फोर्स इंक्रीज़ की जाए तो जो डिस्टेंस है वो डिक्रीज़ हो जाता है। सो फोर्स का रिलेशन जो डिस्टेंस से है वो इन्वर्स रिलेशन है। Force is inversely proportional to the distance between the two charges. अगर डिस्टेंस Q1 and Q2 के दरमियान इंक्रीज़ होगा, कितना इंक्रीज़? टू टाइम्स होगा, टू टाइम्स यानी कि स्क्वायर टाइम्स इंक्रीज़ होगा, तो वो डिस्टेंस फोर्स के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा। So charges Q1 and Q2 में जो डिस्टेंस रखा गया है स्मॉल are, वो एक स्ट्रेट लाइन होगा कूलम्स लॉ में। No zigzag line, no curved line, बिल्कुल एक स्ट्रेट लाइन कंसीडर की जाएगी कूलम्स लॉ में, और उस लाइन पे जो वो लाइन जो है एज अ डिस्टेंस कंसीडर की जाएगी। Second part of Coulomb's law is that force is directly proportional to the product of the charges, that is Q1 and Q2. Students, जो force है वो charges की polarity पे depend करेगी। अगर तो opposite charges हैं, means एक चार्ज पॉजिटिव है एक चार्ज नेगेटिव है, तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है वो इंक्रीज होगी। सेम इसी तरह अगर सेम चार्जेस हैं, लाइक चार्जेस हैं, तो उसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है वो वीक होगी।
उसमें फोर्स ऑफ रिपल्जन ज़्यादा होगी। So force is also depend upon the polarity of the charges. So proper definition of Coulomb's law is the force of attraction or repulsion between two points charges is directly proportional to the product of the magnitude of the charges and inversely proportional to the square of the distance between them. Students, इसको मैथमेटिकली लिखेंगे, force is inversely proportional to, uh, square of the distance between them and force is directly proportional to the, uh, product of the charges between them. By combining these equations, we get F is directly proportional to Q1 and Q2 and inversely proportional to the square of the distance between them. So students, हम बहुत बार इस चीज़ को डिस्कस करते आए हैं कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का जो साइन है उसको ख़त्म करने के लिए यहाँ पे कांस्टेंट इंट्रोड्यूस करवाया जाता है। अब यहाँ पे कूलम्स लॉ में जो कांस्टेंट यूज होगा वो के कांस्टेंट यूज होगा। So we get F equals to K Q one Q two over R square. K यहाँ पे कूलम्स कांस्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इस केस में। The value of Coulomb's constant depend upon the medium between the two charges. Students, if there is medium is air between these two charges, then the value of Coulomb's constant is 9 into 10 raised to power 9 Newton meter square per Coulomb square. So this is all about the Coulomb's law. Now students, let's start with the most interesting topic, that is the capacitor. आज हम कैपेसिटर के बारे में डिस्कस करेंगे कि ये होता क्या है, कैसे काम करता है, इसका क्या बेसिक फंक्शन होता है। सबसे पहले ये देखते हैं कि कैपेसिटर वर्क कैसे करता है। कैपेसिटर जैसे कि नाम से ही प्रोमिनेंट हो रहा है, कैपेसिटी, किसी चीज़ को सेव करने के लिए उस बॉडी में स्पेस मौजूद हो। सो स्टूडेंट्स, कैपेसिटर्स के केस में एनर्जी की कैपेसिटी को कैपेसिटर्स कहते हैं। मींस के कैपेसिटर्स में एनर्जी को सेव किया जाता है, स्टोर किया जाता है। अब ये एनर्जी क्या है और ये कैसे स्टोर करता है? अब जैसे बैटरी का हम ये कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं कि बैटरी के अंदर क्या होता है कि, अ, केमिकल एनर्जी जो है वो स्टोर होती है। अगर हम स्प्रिंग को कंप्रेस करेंगे तो स्प्रिंग के अंदर पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होती है। सेम इसी तरह कैपेसिटर के अंदर इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी स्टोर होती है। स्टूडेंट्स, कैपेसिटर का सिंबल ए फिगर में शो है। इसमें दो पैरेलल लाइंस में प्लेट्स जो हैं वो अटैच्ड होती हैं। कैपेसिटर में ये दो पैरेलल प्लेट्स कंडक्टिंग प्लेट्स होती हैं। इन दोनों प्लेट्स के दरमियान एक छोटा सा डिस्टेंस रखा जाता है। ये पैरेलल प्लेट्स बेसिकली एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे रखी जाती हैं। इसके अंदर जो गैप रखा जाता है इसको हम इंसुलेटर से फिल कर देते हैं और वो इंसुलेटर डाइइलेक्ट्रिक होता है। कैपेसिटर एनर्जी तभी स्टोर करता है जब उसके बीच में डाइइलेक्ट्रिक फिट किया जाता है। तो कैपेसिटर में स्टोरेज का काम डाइइलेक्ट्रिक ही करता है। Without di-, dielectric capacitor charge store नहीं करता। अब इन दोनों कंडक्टिंग प्लेट्स को बैटरी के साथ कनेक्ट कर देते हैं।
चार्ज को स्टोर करने के लिए। स्टूडेंट्स, कैपेसिटर अलग-अलग शेप के, अलग-अलग साइज़ के होते हैं। जब कैपेसिटर को बैटरी से चार्ज किया जाता है तो उस वक्त जो कैपेसिटर है वो एनर्जी को स्टोर करता है। जब बैटरी को रिमूव किया जाता है तो एनर्जी स्टोर रहती है कैपेसिटर में। बेसिकली कैपेसिटर को एनर्जी स्टोर करने के लिए ही यूज़ किया जाता है। सो, कैपेसिटर के बहुत सारे यूजेस भी हैं। इसको फैंस में यूज़ किया जाता है, कंप्यूटर के मदरबोर्ड में यूज़ किया जाता है, इलेक्ट्रिक मोटर्स में यूज़ किया जाता है और बहुत सारी इसकी एप्लीकेशंस है। चार्ज को कैपिटल क्यू से शो किया जाता है। Charge is directly proportional to the potential difference of the battery. Students, जितने ज़्यादा पोटेंशियल होगा उतने ही चार्जेस स्टोर्ड होंगे। अब यहाँ पे आ, जो मैथमेटिकली फॉर्म बनेगी वो बनेगी Q is directly proportional to potential difference. अब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल साइन को रिमूव करने के लिए कांस्टेंट इंट्रोड्यूस करवाया जाता है। कांस्टेंट यहाँ पे कैपिटल सी लगेगा और capital C is called constant of capacitor और capacitance. So Q is equal to C V. Students, अब यहाँ पे जो कैपेसिटेंस है या कांस्टेंट ऑफ कैपेसिटर है उसको जब आ, निकालेंगे या उसको फाइंड करेंगे तो वो होगा C equal to Q upon V. So अगर कैपेसिटेंस की डेफिनेशन देखें तो वो होगी it is defined as the ratio of the charge on the plates to the potential difference applied across the two plates. Students, capacitance का ऐसा यूनिट फैरेड है और फैरेड की डेफिनेशन है if one coulomb of the charge given to the plates of the capacitor produced a potential difference of one volt between the plates. So students, if we give the 1 coulomb of charge to the plates of the capacitor, then it will produce the potential difference of 1 volt. This is equal to the 1 farad. So this is all about the capacitance and the constants of capacitors. Now students, here we are going to discuss combination of the capacitors, in which we will learn firstly capacitors in parallel. Students, parallel combination में जब कैपेसिटर्स को एडजस्ट करेंगे तो हर कैपेसिटर्स की जो लेफ़्ट प्लेट होगी उसको बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट करेंगे और सेम इसी तरह राइट प्लेट जो है हर कैपेसिटर की उसको नेगेटिव टर्मिनल बैटरी के साथ कनेक्ट करेंगे। स्टूडेंट्स, कम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर्स में आप दो या दो से ज़्यादा कैपेसिटर्स को एडजस्ट कर सकते हो। अब यहाँ पे जैसा कि फिगर में तीन कैपेसिटर्स को एडजस्ट किया गया है। अब यहाँ पे जो वोल्टेज है कैपिटल वी शो किया गया है, वोल्टेज यहाँ पे दिया जाएगा अक्रॉस the battery, और के यहाँ पे स्विच्ड है जहाँ से हम चार्जेस जो है इस कैपेसिटर्स में पास करेंगे। तो स्टूडेंट्स, अब यहाँ पे जैसे हमारे पास जो फर्स्ट पॉइंट है, each capacitor connected to the battery of the voltage V has the same potential difference across it. Students, parallel case में जो पोटेंशियल है वो सेम होगी जब कैपेसिटर्स को पैरेलली हम एडजस्ट करेंगे। जैसे अब यहाँ पे जो कैपेसिटर टू है सी टू और जो चार्ज उसका है क्यू टू। स्टूडेंट्स, इस पॉइंट पे आप देखिएगा, आप एक पॉइंट को लेट सपोज़ आप ए कह सकते हो, दूसरे पॉइंट को बी कह सकते हो, तो ये पॉइंट तो फिक्स्ड रखा हुआ है। इस ये पॉइंट यहाँ से लेके जो वोल्टेज है, जहाँ से आप वोल्टेज थ्रू बैटरी आप अप्लाई करते हो, तो इसमें वोल्टेज जो है वो सेम है। अब आगे जो फिक्स्ड पॉइंट है ए पॉइंट और बी पॉइंट, जहाँ पे कैपेसिटर सी टू जो है वो एडजस्ट हुआ हुआ है, तो उसी के साथ कनेक्टेड है कैपेसिटर सी वन और उसी वायर के साथ कनेक्टेड है कैपेसिटर सी थ्री। तो यहाँ से जो वोल्टेज है वो across C one, across C two and across C three जो है वो इक्वली डिवाइड होगी। तो पैरेलल केस में जो वोल्टेज है वो सेम होगी across capacitor one, across capacitor two and the across capacitor three. But इसमें डिफरेंट क्या होगा कि हमारे पास जो चार्जेस हैं पैरेलल केस में, वो चार्जेस जो हैं वो डिफरेंट होंगे। स्टूडेंट्स, आप जैसे ही स्विच को ऑन करते हो तो चार्जेस फ्लो होते हैं इस कंडक्टिंग वायर से। तो बेसिकली होता क्या है कि अब जैसे ही चार्जेस यहाँ से फ्लो करेंगे, जो इसकी बैटरी की वायर है वहाँ से तो इक्वली फ्लो करेंगे, बट आगे जहाँ पे जाके कैपेसिटर सी टू अटैच्ड है उस पॉइंट पे, जो मैंने फर्स्ट पॉइंट के लिए डिस्कस किया था कि लेट सपोज़ आप इसको पॉइंट ए कह दें और दूसरे एंड पे पॉइंट जो है उसको बी कह दें। तो अब यहाँ पे देखिएगा स्टूडेंट्स के आगे जो कैपेसिटर्स की जो वायर है वो थ्री डिफरेंट पाथ पे डिवाइडेड है। First path capacitor C one की तरफ है, सेकंड पाथ जो कैपेसिटर सी टू है उसकी तरफ है और थर्ड पाथ जो है वो कैपेसिटर थ्री की तरफ है। तो स्टूडेंट्स, आप चार्जेस या करंट को एज अ रिवर कंसीडर करें। आप ये इमेजिन करें कि जो रिवर का वाटर है वो एक पाथ से फ्लो कर रहा है, तो वही पाथ आगे जाके तीन डिफरेंट पाथ्स में डिवाइडेड है। तो रिवर का वाटर जो है किसी एक पाथ में मूव नहीं करेगा, बल्कि वो तीनों पाथ्स में इक्वली जो वो डिस्ट्रीब्यूट जो है वो हो जाएगा। तीनों पाथ्स में वो वाटर जो मूव करेगा, किसी एक पाथ को फॉलो नहीं करेगा। तो सेम इमेजिनेशन इसी पैरेलल कम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर में आप कीजिए कि जैसे ही करंट जो है वो मूव करेगा और उस पॉइंट पे पहुंच जाएगा जिस पॉइंट पे आगे जाके capacitor C one, C two and C three adjusted हैं, तो इन थ्री कैपेसिटर्स में जो करंट है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। सो करंट यहाँ पे सेम नहीं होगा, जबकि वोल्टेज जो है वो सेम होगी पैरेलल केस में। तो जब हम टोटल करंट जो है वो निकालेंगे, मींस के जो टोटल चार्ज फाइंड करेंगे जो बैटरी सप्लाइड करती है, वो होगा capital Q equals to Q one charge one across capacitor C one charge two across capacitor C two and similarly charge three that is Q three that is uh, uh, along the capacitor three. So students, as you know very well, charge equals to CV.
जो कि कैपेसिटेंस के केस में हमने पढ़ा है। तो Q1 की जगह C1V put कर देंगे plus Q2 equals to C2V and Q3 is equals to C3V. So by putting the values of Q1, Q2 and Q3, we will get Q equals to C1V plus C2V plus C3V. Students, here potential difference, that is the V, voltage is common in this case. So by taking common voltage we get C1 plus C2 plus C3, sum of all the capacitors. Students, यहाँ पे V जो कॉमन लिया उसको Q के नीचे डिवाइड कर दिया। So we have equation Q upon V equals to C1 plus C2 plus C3. Now students, we replace capacitors, all the capacitors, that is C1 plus C2 plus C3 is equals to equivalent capacitance. तो अगर हमारे पास पैरेलल कॉम्बिनेशन में जितने भी कैपेसिटर्स हैं उनकी जगह अगर हम एक ही इक्विवेलेंट कैपेसिटर्स लगा दें तो वो होगा C equivalent equals to C one plus C two plus C three. और स्टूडेंट्स, ये भी ज़रूरी नहीं है कि जस्ट थ्री कैपेसिटर्स ही लगा सकते हैं, हम एन नंबर ऑफ़ कैपेसिटर्स लगा सकते हैं, जितने चाहे मर्ज़ी उन कैपेसिटर्स को हम पैरेलल कॉम्बिनेशन में एडजस्ट कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे जो सी इक्विवेलेंट है वो आप ले सकते हो equal C equivalent equals to C one plus C two plus C three C three up to so on C N, N number of capacitance means के आप इसमें यूज़ कर सकते हो। स्टूडेंट्स, एक बात याद रखिएगा, जो इक्विवेलेंट कैपेसिटर्स हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन में वो जो है वो ग्रेटर देन होगा इंडिविजुअली कैपेसिटर से, मींस कि जो एक सिंगल कैपेसिटर है उससे ग्रेटर इफेक्ट रखेगा जो इक्विवेलेंट कैपेसिटर्स हैं। सो पैरेलल कॉम्बिनेशन में जो कैपेसिटर्स की वैल्यू है वो इंक्रीज्ड होगी। So this is all about the parallel combination of capacitors. Now we are going to discuss series combination of the capacitors. Student, series में कैपेसिटर्स को एक लाइन में कनेक्ट किया जाता है एंड टू एंड। अब एक कैपेसिटर का एक पार्ट जो है वो दूसरे कैपेसिटर के एक पार्ट से कनेक्ट किया जाता है और सेम इसी तरह दूसरा एंड जो है वो दूसरे कैपेसिटर के फर्स्ट पार्ट से जो है वो कनेक्ट किया जाता है एंड सिमिलरली सो ऑन, इसी तरह कनेक्शन जो वो आगे की जाती है, मींस कि एक ही लाइन में इन सब कैपेसिटर्स को एडजस्ट किया जाता है। और फिर इन कैपेसिटर्स को बैटरी के साथ कनेक्ट किया जाता है, पोटेंशियल डिफरेंस प्रोवाइड किया जाता है। बैटरी का एक एंड पॉजिटिव होता है, दूसरा एंड नेगेटिव होता है। थ्रू बैटरी चार्जेस फ्लो करते हैं। अब हमने इसमें ये देखना है कि वोल्टेज मींस के जो पोटेंशियल डिफरेंस है और चार्जेस हैं ये कैसे वेरी करते हैं सीरीज़ केस में। स्टूडेंट्स, सीरीज़ कनेक्शन में चार्ज का फ्लो हर कैपेसिटर्स के अराउंड जो है वो सेम रहेगा, क्योंकि स्टूडेंट्स चार्जेस को या करंट को आपने एज अ रिवर कंसीडर करना है। तो जैसे ही स्विच ऑन होगा करंट फ्लो करना इस कंडक्टिंग वायर में से स्टार्ट हो जाएगा। तो जैसे ही करंट फ्लो करेगा और कैपेसिटर सी वन तक पहुंचेगा, सेम इसी तरह C two and C three, ये तीनों कैपेसिटर जो हैं वो एक ही सीरीज़ में एक ही लाइन में कनेक्टेड है, तो करंट को पाथ एक ही मिलेगा जिसमें से ये करंट फ्लो होगा। सो सीरीज़ कम्बिनेशन में जो करंट है उसका पाथ एक ही होगा, सो करंट सेम होगा सीरीज़ में।
सो स्टूडेंट सीरीज़ कम्बिनेशन में जितने भी कैपेसिटर्स आप एडजस्ट करोगे उन सब के सब कैपेसिटर्स के अक्रॉस जो है वो करंट बिल्कुल सेम रहेगा। जो चार्जेस हैं वो सेम रहेंगी across capacitor C one, across capacitor C two, across capacitor C three. और जो सीरीज़ कम्बिनेशन में पोटेंशियल डिफरेंस है students, potential difference across capacitor one, across capacitor two, across capacitor three जो है वो डिस्ट्रीब्यूट होगा। जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो डिवाइड हो जाता है all the capacitors that is adjust in the series combination. So students, if the charges same in the series combination, so we will write as Q1 equals to Q2 equals to Q3 and equals to Q. So all of uh, the charges, that is Q1, Q2 and Q3, all of these charges is equal to Q that is supplied by the battery. But students, potential difference is uh, different in the series combination. So we will write as V equals to V1 plus V2 plus V3. By using the formula of capacitance, that is Q is equals to CV. Students, अगर यहाँ पे वोल्टेज की वैल्यूज़ हम निकालते हैं तो V equals to Q upon C बनता है, तो V1 is equals to Q upon C1, V2 equals to Q upon C2 and V3 is equal to Q upon C3. So यहाँ पे इस इक्वेशन में हमारे पास जो चार्ज है वो सेम होगा। By taking common charge we have one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. अब जो चार्ज है Q वो V के नीचे आके डिवाइड हो जाएगा। So we will get V upon Q equals to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. Similarly आप जो है डिफरेंट जो कैपेसिटेंस हैं C one, C two, C three, इनकी रिप्लेसमेंट में इक्विवेलेंट कैपेसिटर्स को जब एडजस्ट करते हैं या नेट कैपेसिटेंस को आप एडजस्ट करते हैं, so it will becomes 1 over C equivalent equals to 1 over C1 plus 1 over C2 plus 1 over C3. For n number of capacitor we have 1 over C equivalent equals to 1 over C1 plus 1 over C2 plus 1 over C3 up to so on 1 over Cn तक। So students, series connection में जब कैपेसिटर्स को कनेक्ट करते हैं तो जो टोटल या नेट कैपेसिटर है उसकी वैल्यू डिक्रीज़ हो जाती है। So this is all about the series combination of capacitors. Now students, here we are going to discuss the basic difference between series and parallel combination. Students, series combination में as you know very well charges same होते हैं, but parallel combination में charges जो हैं वो अलॉन्ग ईच कैपेसिटर जो है वो डिफरेंट होते हैं, चार्जेस जो है वो वेरी करते हैं, चेंज हो जाते हैं। और सीरीज़ कनेक्शन में जो पोटेंशियल है वो चेंज होगी across every capacitor, but parallel combination में जो उसकी पोटेंशियल है वो सेम रहेगी अक्रॉस ईच कैपेसिटर। अब जो सीरीज़ कनेक्शन है उसमें जो इक्विवेलेंट कैपेसिटर्स थे वो डिक्रीज़ होंगे, जबकि पैरेलल कनेक्शन में इक्विवेलेंट कैपेसिटर्स इंक्रीज़ होंगे।
Now students, here we are going to discuss some different types of capacitors like paper capacitor, mica capacitor, variable capacitor, fixed capacitor. Parallel plate capacitor में दो प्लेट्स होती हैं और इन प्लेट्स के सेंटर में डाइइलेक्ट्रिक होता है। अब ब्लू कलर में जो आपको नज़र आ रहा है ये एल्यूमिनियम फॉइल है और इस फॉइल को सेपरेट करने के लिए एक ग्रीस पेपर रखा जाता है। Parallel plate capacitor fixed capacitor की टाइप है। पैरेलल प्लेट कैपेसिटर को फैंस वगैरह में यूज़ किया जाता है। ये सिलेंड्रिकल फॉर्म में रोल किया जाता है क्योंकि इस डायरेक्शन में या इस अरेंजमेंट से ये जो है ये बहुत कम सरफेस एरिया जो है उसको कवर करता है, मींस कि बहुत ज़्यादा जगह जो है वो नहीं घेरता, तो इस वजह से इसको सिलेंड्रिकल शेप में जो है वो एडजस्ट किया जाता है। पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की टाइप पेपर कैपेसिटर है, ये भी सिलेंड्रिकल शेप में होती है और ये फिक्स्ड होती है। पैरेलल प्लेट कैपेसिटर्स में एज अ डाइइलेक्ट्रिक हम ऑयल या ग्रेस्ड पेपर या कोई भी जो है थिन प्लास्टिक शीट जो है उसको ले सकते हैं, एज अ डाइइलेक्ट्रिक यूज़ कर सकते हैं दो एल्यूमिनियम फॉइल्स के दरमियान। पैरेलल प्लेट्स कैपेसिटर्स को एज अ सिलेंड्रिकल शेप जो उसको लिया जाता है उसको उस तरह से बनाया जाता है और इसके जो आउटर मोस्ट जो इसका सरफेस एरिया उसको प्लास्टिक केसिंग से कवर किया जाता है। Next type of capacitor is mica capacitor. Students, mica capacitor बहुत ज़्यादा जो वीक होता है, ये टूटने का ख़तरा होता है इसका, uh, इस वजह से इसको प्लास्टिक केसिंग किया जाता है। मीका कैपेसिटर्स की वैल्यूज़ भी कम होती हैं, like ten pico farad, pico equals to ten raise to power minus twelve. Mica capacitors की आउटपुट लेने के लिए दो वायर्स अटैच्ड होती हैं। मीका कैपेसिटर्स को इन्हीं वायर्स के थ्रू जो है वो सर्किट में अटैच किया जाता है। तो अगर कैपेसिटेंस इंक्रीज़ करनी हो, बहुत सारे कैपेसिटर्स अटैच करते हैं और वो पैरेलल में अटैच करते हैं, क्योंकि पैरेलल में जब कैपेसिटर्स को अटैच करेंगे तो उसमें उसकी कैपेसिटेंस इंक्रीज़ हो जाएगी, बट सीरीज़ में उसकी कैपेसिटेंस डिक्रीज़ हो जाती है। Next type of capacitor is variable capacitor. Variable means changeable. Students, variable capacitor में एक प्लेट फिक्स्ड होती है और एक प्लेट जो है वो रोटेशन कर सकती है, मीन्स के वो रोटेट हो सकती है, एक फिक्स्ड नहीं होती। और वेरिएबल में ये जो प्लेट्स हैं एक फिक्स्ड होती है और एक वेरिएबल है, इनका डिस्टेंस चेंज नहीं हो सकता। वेरिएबल कैपेसिटर में जो रोटेटेबल प्लेट है जब उसको रोटेट करते हैं तो जो फिक्स्ड प्लेट है उसके सामने वो फेस टू फेस आ जाती है। सो, जितना भी एरिया प्लेट्स का एक दूसरे के सामने से कम होता जाएगा उतनी ही कैपेसिटेंस उस वेरिएबल प्लेट्स की जो है वो कम होती जाएगी। जैसे ही वेरिएबल कैपेसिटर्स का प्लेट जो है रोटेटेबल प्लेट जो है वो रोटेट करेगा तो उस प्लेट्स का जो फेसिंग एरिया है वो चेंज हो जाता है, जिसकी वजह से हम कैपेसिटेंस की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं उस प्लेट पे। वेरिएबल कैपेसिटर्स को यूजुअली रेडियोज़ वगैरह में यूज़ किया जाता है ताकि इसकी फ्रिक्वेंसी जो है वो डिफरेंट एंगल से सेटअप की जाए। इसी वजह से इसको as a radio tuning circuit भी कहा जाता है।
Next is electrolytic capacitors. Students, as you know, capacitors is that device that store the uh, energies or charges. तो स्टूडेंट्स इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर्स में हम इलेक्ट्रोलाइट को यूज़ करते हैं। स्टूडेंट्स इलेक्ट्रोलाइट एक ऐसा सब्सटेंस है जो आयोनाइज हो सके। अब आयोनाइज होने का क्या मतलब है? Let's discuss with the common example. अब जैसे सॉल्ट वाटर में मिक्स हो जाता है, साल्ट का केमिकल फार्मूला होता है NaCl, ये इलेक्ट्रोलाइट होता है, मींस के आयोनाइज हो जाता है। Na positive ions में और Cl negative ions में आयोनाइज हो जाता है। अब ये जो Na positive ions हैं और Cl यानी कि क्लोरीन नेगेटिव आइंस हैं, ये वाटर के मॉलिक्यूल्स H2O के साथ रिएक्ट करते हैं और साल्ट मिक्स्ड हो जाता है वाटर में। सिमिलरली इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर में एक ऐसा सोल्यूशन यूज़ करते हैं जो इलेक्ट्रॉन्स को कंडक्ट करता है आइंस के थ्रू। इस प्रोसेस में आइंस बनते हैं तो इस कैपेसिटर्स में जो कंडक्शन होगी वो उन आइंस की मोशन की वजह से होगी। इस कैपेसिटर में मेटालिक फॉइल्स यूज़ की जाएंगी जिसको as a aluminium foils consider किया जाता है। फॉइल का एक जो एंड है वो positive terminal of the battery के साथ अटैच करेंगे और दूसरा एंड जो है वो negative terminal of the battery के साथ अटैच करेंगे। इन दोनों फॉइल्स के दरमियान में एक पेपर जो है उसको अटैच किया जाएगा और फिर उसको एज अ एल्यूमिनियम फॉइल जो है उसको पैकअप किया जाएगा। फिर उसके बाद उसको एक ऐसे सोल्यूशन में डालेंगे जिसमें इसके जो है वो आइंस बनेंगे, उसका रिएक्शन जो है वो एल्यूमिनियम के साथ होगा जो एल्यूमिनियम फॉइल्स हैं। उसके बाद इसका जो ऑक्साइड लेयर्स बन जाएंगी। सो, जो एल्यूमिनियम फॉइल की जो लेयर है उसके ऊपर जो भी मेटल यूज़ करते हैं उस लेयर के ऊपर उस मेटल के मेटल का जो ऑक्साइड है वो बन जाता है, मींस के मेटेलिक ऑक्साइड जो है लेयर्स हैं वो बन जाती है। ये लेयर्स बहुत ही ज़्यादा थिन होती हैं जिसकी वजह से जो इस इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर्स की कैपेसिटेंस हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाती हैं। और ये जो लेयर बनती है ऑक्साइड्स की ये एज अ डाई इलेक्ट्रिक के तौर पे यूज़ होती है। तो इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर्स की जो कैपेसिटेंस है वो बहुत ज़्यादा हाई होती है। कैपेसिटेंस किसी भी कैपेसिटर की हाई करने के लिए दो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें उनका ख्याल रखा जाता है। नंबर वन उसका एरिया इंक्रीज़ होना चाहिए, नंबर टू उसका डिस्टेंस जो है वो डिक्रीज़ होना चाहिए। तो जो इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर्स हैं उसका स्मॉल साइज़ है और इसकी जो फेसेस हैं ब्लू कलर में जो आपको नज़र आ रहा है, अप फेस भी यूज़ होता है, डाउन फेस भी यूज़ होता है, लेफ़्ट राइट इसका होल पार्ट जो है वो इसका यूज़ होता है, इस वजह से इसका एरिया जो है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है। So this is all about the electrolytic capacitors. Now students, there are so many uses of uh, capacitors. Capacitors have uh, so many applications in different electrical and electronic circuits. Capacitors को ट्रांसमीटर्स की ट्यूनिंग के लिए, रिसीवर्स के लिए और ट्रांजिस्टर्स रेडियोज़ में यूज़ किया जाता है।
टेबल फैंस में यूज़ किया जाता है, सीलिंग फैंस में, एग्जॉस्ट फैंस में यूज़ किया जाता है। कैपेसिटर्स को वॉशिंग मशीन्स में यूज़ किया जाता है, मोटर्स में यूज़ किया जाता है, एयर कंडीशनर्स में यूज़ किया जाता है। कैपेसिटर्स को रेडियोज़ में भी ट्यूनिंग फ्रिक्वेंसीज़ के लिए यूज़ किया जाता जाता है, जिसकी वजह से उसको फ़िल्टर सर्किट्स भी कहा जाता है। Now students, here we are going to discuss some applications of electrostatics. Number one is electrostatic air cleaner. This is also known as electrostatic precipitator. Students, आपको ये मालूम होगा कि जैसे अब चिमनीज़ हैं, उनका जो स्मोक होती है या उनका जो धुआं होता है वो एयर को पोल्यूट करती हैं। तो बेसिकली ये जो प्रोसीजर है ये उन उस धुएँ को जो है वो फ़िल्टर करके या वो अनपोल्यूटेड करके उस स्मोक को एयर में ट्रांसफ़र करता है। स्टूडेंट्स, इस चैम्बर के बेसिकली दो इलेक्ट्रोड्स होते हैं जो कि पॉजिटिवली चार्ज्ड होते हैं। बेसिकली चिमनीज़ का धुआं इस चैम्बर में से पास होके बाहर निकलता है एयर में जाने से पहले। इस प्रोसीजर में मींस के इलेक्ट्रोस्टैटिक एयर क्लीनर के इस चैम्बर में एक जो है वायर या जाली नुमा एक वायर गॉज जो है उसको फिट किया जाता है। सो, जो इस चैम्बर के इलेक्ट्रोड्स हैं वो तो पॉजिटिवली चार्ज्ड होते हैं। सो बाय इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन ये नेट शीट जो है मींस के जो वायर गॉज है वो नेगेटिवली चार्ज्ड हो जाएगी। तो जब डस्ट पार्टिकल्स या जो स्मोक है वो इस वायर में से पास होगा तो इस वायर में से वायर गॉज में से गुजरने की वजह से वो जो स्मोक पार्टिकल्स हैं या डस्ट पार्टिकल्स हैं वो भी नेगेटिवली चार्ज्ड हो जाएंगे। सो, अब होता क्या है कि जो हमारे पास इलेक्ट्रोड्स हैं इस चैम्बर के वो पॉजिटिवली चार्ज्ड हैं, तो स्मोक या डस्ट पार्टिकल्स जो हैं वो नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स हो जाएंगे। तो अट्रैक्शन क्रिएट होगी इन दोनों पार्टिकल्स में, जो जो इलेक्ट्रोड्स हैं उनमें और जो डस्ट पार्टिकल्स हैं उनमें जो अट्रैक्शन क्रिएट हो जाएगी। अब अट्रैक्शन कैसे होगी कि जो स्मोक पार्टिकल्स हैं या डस्ट पार्टिकल्स हैं वो इलेक्ट्रोड्स जो उसके जो सरफेसेस हैं या उसके जो इलेक्ट्रोड प्लेट्स हैं उसके साथ जो है वो स्मोक पार्टिकल्स चिपक जाएंगे, उसके साथ जो अटैच हो जाएंगे। तो इस प्रोसीजर के बाद जब अट्रैक्शन होती है स्मोक पार्टिकल्स की इलेक्ट्रोड्स के साथ, तो स्टूडेंट्स जो पोल्यूट कर रहे होते हैं एटमॉस्फेयर को या एयर को, तो वो जो पोल्यूटेड पार्टिकल्स हैं वो तो अट्रैक्ट हो गए, उसके बाद जो एयर स्केप होती है वो पोल्यूटेड फ्री जो है उस चिमनीज़ में से निकल सकती है। सिमिलरली इसकी एक एग्जांपल जैसे हमारे घरों में इलेक्ट्रोस्टैटिक जो है वो एयर क्लीनर जो है वो यूज़ किया जाता है, तो इसमें भी प्लेट्स को पॉजिटिवली चार्ज करते हैं और इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन की वजह से जो नेट शीट उसकी होती है या शीट गॉज जो होती है वो नेगेटिवली चार्ज हो जाती है और सब के सब जो डस्ट पार्टिकल्स हैं वो एक साइड पे अट्रैक्ट हो जाते हैं और जो एयर है वो इजीली पोल्यूटेड फ्री जो उस प्रोसीजर से जो है वो निकल जाती है।
Next application of electrostatic is power painting and this is also known as spray painting. ये गाड़ियों को पेंट वगैरह करने के लिए यूज़ किया जाता है। ये प्रोसीजर जो कि बहुत चीप है, बहुत सस्ता जो है वो इजीली हो जाता है, इस वजह से इसको बहुत ज़्यादा किया जाता है। स्प्रे पेंटिंग बेसिकली एक ऐसा प्रोसीजर है जो एक लेयर बन जाती है, पेंट किया जाता है गाड़ियों को और बहुत ही एक थिन काइंड ऑफ लेयर जो है वो बनती है गाड़ियों पे, जो कि बहुत ओरिजिनल लगती है और ये बहुत ज़्यादा चीप प्रोसीजर है। और ये जो स्प्रे पेंटिंग का प्रोसीजर है ये बहुत ज़्यादा कॉमन है। स्टूडेंट्स, पावर पेंटिंग या स्प्रे पेंटिंग के वक्त गाड़ी के जिस पार्ट को भी स्प्रे किया जाता है सबसे पहले उसको जो है वो ग्राउंड किया जाता है। गाड़ी के उस पेंटिंग पार्ट को ग्राउंड इस वजह से किया जाता है क्योंकि जो चार्जेस आउटर साइड से आते हैं थ्रू एयर, तो वो चार्जेस जो है ग्राउंड में ऑटोमेटिकली जो है वो चले जाएं, because as you know very well earth is a good conductor. Spray करने के लिए जो स्प्रे गन यूज़ की जाती है वो बेसिकली जो तीन वायर्स के साथ कनेक्टेड होती हैं। एक हाई वोल्टेज मींस के जिस जो वोल्टेज को हाई करे उसके लिए यूज़ की जाती है। दूसरी वायर जो पेंट है, मींस के पेंट तो ऑब्वियसली लिक्विड फॉर्म में है, उसको पार्टिकल्स में चेंज करती है। जबकि जो थर्ड वायर है वो पावर सप्लाई वायर है, वो पार्टिकल्स को चार्ज करती हैं। जो स्प्रे गन की जो फर्स्ट वायर है जो कि हाई वोल्टेज प्रोवाइड करती है वो इसलिए इम्पोर्टेंट है कि जब सेकंड वायर में से लिक्विड पेंट निकलेगा तो वो इक्वली चार्ज हो जाएगा, लिक्विड पार्टिकल्स पॉजिटिवली चार्ज हो जाएंगे।
स्प्रे।
अगर ये पॉजिटिवली होंगे तो एक दूसरे को रिपेल करेंगे और लिक्विड पेंट गाड़ी की ज़्यादा सरफेस को जो है वो कवर कर पाएगा। इस वजह से इस मेथड से कम पेंट यूज़ होता है। इस तरह से फिर गाड़ी पे एक थिन लेयर बन जाती है जो कि बहुत ही ओरिजिनल लगती है। बेसिकली होता क्या है कि जब ये पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स जो हैं वो गाड़ी की सरफेस पे आते हैं, जो कि ग्राउंड किया होता है वो पार्ट जो गाड़ी का होता है वो ऑलरेडी ग्राउंड किया होता है और इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन की वजह से उस सरफेस पे नेगेटिवली चार्ज होते हैं। तो जब पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज दोनों एक साथ होंगे तो अट्रैक्शन क्रिएट हो जाती है, क्योंकि जो अनलाइक चार्जेस होते हैं उनके दरमियान अट्रैक्शन प्रोड्यूस होती है। और इस केस में अट्रैक्शन का मतलब ये है कि जो लिक्विड पार्टिकल्स हैं वो अट्रैक्ट हो जाते हैं उस गाड़ी की सरफेस पे और इस तरह से वो गाड़ी जो है वो पेंट हो जाती है। So this is all about the electrostatic power painting. Now students, here we will going to discuss some hazards of static electricity. First is lightning. Students, आसमान पे लाइट चमकते हुए हम सब ने देखा है। बहुत बार हम ये देखते हैं कि ये बिजली बहुत तेज़ चमकती है और करंट की तरह अर्थ पे गिरती है।
और इसके अलावा जो टाल बिल्डिंग्स हैं, वहाँ पे ये बिजली बहुत तेज़ी से गिरती है एज अ करंट। तो बेसिकली जब आसमान पे क्लाउड्स बनता है तो वो वाटर वेपर्स होता है और बहुत सारे आइस के छोटे छोटे पार्टिकल्स बनते हैं। ये सारे पार्टिकल्स आपस में जब एक दूसरे के साथ टकराते हैं तो रबिंग होती है। तो उसके अंदर जब चार्ज पार्टिकल्स डेवलप होता है तो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज क्लाउड्स क्लाउड्स के अंदर डेवलप हो जाते हैं ड्यू टू रबिंग और क्लाउड्स में अरेंजमेंट हो जाती है। जैसे पॉजिटिव चार्ज जो है वो क्लाउड्स के ऊपर वाली सतह पे जो है वो एडजस्ट हो जाते हैं और नेगेटिव चार्ज जो है वो निचली तरफ जो है वो अरेंज्ड हो जाते हैं। और स्टूडेंट्स ये बात तो हम जानते हैं जो कि हम पीछे भी डिस्कस करके आए हैं कि इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन में होता क्या है कि जब कोई भी नेगेटिव चार्ज ऑब्जेक्ट अगर हम एक न्यूट्रल ऑब्जेक्ट के पास लेके जाते हैं तो न्यूट्रल जो सरफेस है जो कि उस चार्ज पार्टिकल्स के जो करीब होगी वहाँ पे पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो जाते हैं। लाइक अगर हम पॉजिटिव चार्ज बॉडी को लेके आते हैं न्यूट्रल बॉडी के पास तो न्यूट्रल बॉडी के करीब जो है वो अगर नेगेटिव चार्ज जो रॉड है उसको अगर लेके आते हैं तो पॉजिटिव चार्ज जो है वो एडजस्ट हो जाते हैं और अगर पॉजिटिव चार्ज रॉड लेके आते हैं तो नेगेटिव चार्ज जो है वो उनकी अरेंजमेंट उसके करीब हो जाती है उस करीब उस रोड के करीब। तो सेम यही प्रोसीजर है कि अगर जो क्लाउड्स हैं उसकी जो निचली वाली हिस्सा है उस पर अगर नेगेटिवली चार्ज जो है वो अरेंज हो जाते हैं तो अर्थ एज अगर न्यूट्रल कंसिडर करते हैं तो वहाँ पे पॉजिटिव चार्ज जो है वो अरेंज्ड हो जाते हैं, जिसकी वजह से अट्रैक्शन क्रिएट होती है। और जब जो क्लाउड का लोअर सरफेस है उस पर नेगेटिव चार्ज आ जाते हैं और जो अर्थ है वो एज आ न्यूट्रल बिहेव करेगी और उस पर जो है वो पॉजिटिव चार्ज आ जाएंगे तो थंडर जो है वो फॉर्म्ड होता है और थंडर की वजह से जो है वो इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफ़र हो जाते हैं। तो क्लाउड्स जब ट्रांसफ़र करते हैं इलेक्ट्रॉन्स को अर्थ की तरफ, इस फिनोमिनन को लाइटनिंग कहते हैं, मींस बिजली चमकना कहलाता है। तो स्टूडेंट्स ये जो लाइटनिंग है इसके बहुत सारे नुकसान भी होते हैं। जैसे बहुत सारी जो टाल बिल्डिंग्स होती हैं उनमें आग लग सकती है क्योंकि बिल्डिंग्स जो हैं वो बहुत ऊंची होती हैं। तो जब इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफ़र होते हैं तो सबसे पहले तो जो हाई प्लेस होता है, मीन्स जो हाई बिल्डिंग्स होती हैं वो इफ़ेक्ट होती हैं इस लाइटनिंग से और बिजली गिरने से आग लग सकती है इस केस में। इस लाइटनिंग से बचने के लिए जो टाल बिल्डिंग्स हैं उन पे जो है एक डिवाइस यूज़ की जाती है, वो वहाँ लगाई जाती है जिसको लाइटनिंग रॉड कहा जाता है। तो जैसे ही बिजली जो है आसमानी बिजली गिरती है, सबसे पहले इस जो लाइटनिंग रॉड है इसके साथ उसका कांटेक्ट होता है। लाइटनिंग रॉड को बेसिकली जो अर्थ है वहाँ पे जो इसका कनेक्शन रखा जाता है थ्रू वायर, वायर के ज़रिए ग्राउंड के अंदर इसका कांटेक्ट होता है और अर्थ के अंदर भी एक रोड है वहाँ तक इसका जो है वो कांटेक्ट जाता है। और जैसे ही बिजली जो है वो गिरती है तो चार्जेस जब भी ट्रांसफ़र होते हैं वो इस वायर में से ग्राउंड में चले जाते हैं। सो, जो टाल बिल्डिंग्स हैं या कोई भी ऊंची इमारत है तो वहाँ पे अब वो बिल्डिंग्स जो है इस लाइटनिंग रोड्स की वजह से सेफ़ रहती हैं और वहाँ पे ये लाइटनिंग नहीं फॉल होती। So this is all about the lightning and fire of explosion.